नमस्कार आप देख रहे हैं लाइव सिटीज और मैं हूँ आपके साथ रोशन देखे दिल्ली में बीजेपी जेडियू और लोजपा का गडबंदन हो गया है जारखंड में विखराओ का खाम्याजा भोगतने के बाद अब बीजेपी सहयोगी दलो को एक साथ लेकर चलने की रणनीती अपना रही है और इसी रणनीती के तहट जेडियू को दिल्ली में दो सीटों पर चुनाओ लगने का फैसला लिया गया है और इसके साथ ही लोजपा को भी एक सीट दी जाएगी अब इस क्रम में आज जेडियू के संगम विहार विधान सभा छेतर से जेडियू क प्रत्यासी सीव चरण लाल गुपता पहुंचे है नामांकन करने इस दोरान उन्होंने हमारे संभाज सहियोगी सौरवराज से बात की पहले आप सुन ये वो क्या कुछ कह रहे हैं दिली के संगम विहार से जदियू परत्यासी हमारे साथ है इन से जानेंगे कि क्या भाजपा और जदियू मिलके संगम विहार से इस सीट को निकाल पाएगे सर आपको सुबकाम नाये हैं पहले लेकिन आप पताई सर क्या जडिव और पीजेपी की गटबंदन संगम यार से सीट को निकालेगी सव प्रतिसत यह गटबंदन आगे चुनाओं में खरा उतरने वाला है यह जो केजरी वाल चुनाओं हमारे यहां लड़वा रहे हैं लोगों को पिछले साथ वरसों से इन्हों ने कुछ नहीं किया तो छेत्र इसे विधान सभा छेत्र में सिर्फ कार यह चाहता ऐसे विधान सभा छेत्र में जहां पे पुर्वांचल और उत्तर प्रदेश है यह बेक्ति उत्तर प्रदेश और पुर्वांचल का मिश्रण है और जैसे गडित में एक और एक मिलकर 11 होते हैं वैसे जन्तदल यूनाइटेड और भारती जन्ता मान्टी मिलकर 111 हो गये हैं और भारी बहुमत से साइद 70 की 70 विधान सभाव में इस जीत का जो मार्जिन हो होगा वह सबसे ज्यादा मार्जिन से क्या कैम्पेंट में 30 कुमार आएंगे और भी जो आपके जैदिव बिहार के जो बनेवले लीडर हैं हर हर बैक्ति जो इस विधान सभा से संबंदित है पुर्वांचल का भारती जन्ता पार्टी का जेडी यू का उडिशा का प्रह्म इस नाम पर सिर्फ लोगों को फूसलाने का काम किया जा रहा है क्योंकि ये सिर्फ चार महीनों का ही है इसके आगे ऐसा कुछ भी होने वाला नहीं है इसके साथ उन्होंने ये भी कह दिया है कि दिल्ली में 70 की 70 सीटों पर भी वीजेपी और जेडियू गडबंधन जीतने का दमखम रखती है माददार रखती है तो लगातार इस तरह की बा कि इससे पहले कई राजियों में नुकसान के बाद जो सीटों का नुकसान हुआ सरकारे गई जारखन में भी बीजेपी सत्ता से बाहर हो गई इसके बाद जो अब दिल्ली में गडबंधन हुआ है तो क्या कुछ होने जा रहा है दिल्ली में आप लगातार हमारे साथ बने रहिए तमाम खबरों से और अपडेट से हम आपको रूबरू कराते रहेंगे अगर अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है झाल झाल